इस समय भारत में ही नहीं बल्कि पूरे विश्व में कैंसर ने जो तबाही मचाई है वो पूरे विश्व के लिए सोचने का विषय है। हाँ, पंचगव्य प्राकृतिक चिकित्सा के माध्यम से कैंसर को हराया जा सकता है। ये बार बार हम आपको दिखाते भी हैं और प्रमाणिक रूप से सिद्ध भी करते हैं। आज हमारे बीच में तीगरा से संजय जी जी हैं और ये कैंसर के रोगी थे, अब नहीं हैं। और इनकी अगर मैं स्टोरी की बात करूं तो जिस समय इनको कैंसर के बारे में पता चला तो पहले जयपुर गए, फिर ये दिल्ली गए। 28 कीमो इनको लगातार लगी और 8 लाख रुपए के आसपास इनका खर्च आया। और इनको मिला क्या? इनको मिला बिस्तर। 28 कीमो के बाद ये बिस्तर पे थे। इनका परिवार इनको लेके आया, बल्कि मैं यूं कहूं जो इनसे बातचीत के दौरान पता चला कि जिद करके ये हॉस्पिटल से घर पे आए, क्योंकि हॉस्पिटल इनको छोड़ना ही नहीं चाह रहा था। गौमाता की कृपा बनी, प्रकृति माँ का आशीर्वाद बना और ये गुरुकुल आए। और आज साढ़े छः महीने के बाद इनकी सभी रिपोर्टें सामान्य है और मात्र दो महीने की दवा खाने के बाद ये अपने कार्य पे चले गए थे। आ, सबसे पवित्र कार्य इनका है, लोगों का तन ढकने का कार्य, जो वस्त्र बनाने का जो कार्य है वो भाई साहब करते हैं। तो मैं सभी अखंड भारत स्वाभिमान के कार्यकर्ताओं को बधाई देता हूं जिनकी अथक मेहनत की वजह से ये संभव हो पा रहा है। हमारे साथ हरफुल भाई भी हैं जो प्रत्येक रविवार को अपनी नौकरी को छुट्टी लेके, क्योंकि इनकी ये मेंटेनेंस डिपार्टमेंट में है, रविवार को छुट्टी नहीं होती है, फिर भी ये सेवा में आते हैं और बहुत सारे देश भर के कार्यकर्ता इस कार्य में लगे हैं। इनको बहुत बहुत बधाई। तो मैं अब सबसे पहले दो शब्द चाहूँगा पूरी संजय जी की जुबानी से, क्या कुछ समस्या थी और कैसे इन्होंने इन समस्या को हल किया और क्या ये संदेश गौ माता के लिए, गुरुकुल के लिए, राष्ट्र के लिए और प्रकृति माँ के लिए देंगे। संजय जी बहुत बहुत धन्यवाद। ये हाथ में पकड़ लीजिए।
सबसे पहले तो मैं आचार्य जी का बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ। मेरे को कैंसर का पता चला दिल्ली जाकर, जयपुर से मुझे मिसगाइड कर दिया गया। वहाँ पर मेरे को एमआरआई भी की, पेट सीटी स्कैन भी किया और उसके बाद बायोप्सी भी कर दी, लेकिन उन्होंने बताया नहीं कि मेरे को कैंसर है। मेरे को पता नहीं था, इसलिए मेरे को दर्द काफ़ी बढ़ गया था। तो मेरे जीजा जी ने वहाँ बुला लिया दिल्ली और वहाँ पर दिखाया तो पता चला कि वो कैंसर है। वहाँ भी सीटी स्कैन किया और बायोप्सी भी की। दो बार बायोप्सी होने के बाद उन्होंने फैसला लिया कि भाई कीमो देंगे। तो मेरे को 28 कीमो लगी तीन महीने के अंदर। तो मैं इतना टूट चुका था कि मुझसे उठा भी नहीं जाता था। लास्ट कीमो देने के बाद मेरे को सपोर्टिव केयर पर रखा गया और उसके लिए मुझे खून भी चढ़ाया गया। मुझे खून की इतनी कमी हो गई थी कि खून चढ़ाने के बाद भी मेरा लेवल 6.5 था।
तो मैंने डॉक्टर से जिद करके न छुट्टी ली। उन्होंने कहा कि, कि और किसी को बुला लो घर से खून चढ़वाने के लिए। मैंने कहा कि मैं एक बार घर जाना चाहता हूँ, तो उन्होंने घर भेज दिया। और घर आकर के वो एक महीने के लिए मुझे फिर एक महीने के बाद फिर बुलाया मुझे। तो उसके बाद फिर पेट सीटी स्कैन किया, तो उसमें पता लगा कि मेरे किडनी और लीवर पर कैंसर रह गया है। तो उस हालत में मेरे को कीमो नहीं दे सकते थे। उन्होंने दोबारा कीमो की देने की आवश्यकता समझी, लेकिन मैंने अपने घर आ गया और मेरे जीजा जी ने बताया कि आप पाली चले जाओ। पाली जी आचार्य जी के पास आया और गौ माता को देखा तो बहुत प्रसन्न हुआ। यहाँ आयुर्वेदिक इलाज बहुत अच्छे से होता है। मैंने छः साढ़े छः महीने इलाज लिया है। गुरुजी ने कहा कि इलाज अच्छे से लो और और परहेज सबसे ज़्यादा बहुत ज़रूरी है। पत्ते और प्रकृति माँ में विश्वास रखो। इन्होंने बहुत ही सपोर्ट किया है मेरे को और मेरी माँ ने तो बहुत ही सपोर्ट किया है। इन दोनों का मैं कभी भी कर्ज नहीं उतार सकता और गौ माता का भी मैं कर्ज नहीं उतार सकता, प्रकृति माँ का कर्ज नहीं उतार सकता, क्योंकि मैंने उसके पत्ते खाए हैं, उसके ऑक्सीजन से मैंने अपने जीवन को बचाया है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप प्रकृति को बचाएं, पेड़ पौधों को लगाएं और गौ माता को बचाएं, ताकि आने वाली पीढ़ी सुरक्षित रह सके। धन्यवाद।
बहुत अच्छा संदेश एक रोगी ने ठीक होने के बाद दिया है। और अब मैं चाहूँगा हमारे संगठन के बहुत ही कर्मठ सदस्य हरफुल जी भी दो शब्द गौ माता के लिए रखें।
वंदे मातरम। भाई राजीव दीक्षित अमर रहे। प्रकृति माँ के पास जो धन है और प्रकृति माँ के पास जो ऊर्जा है, उसको यदि करीब से समझते हैं तो वो सब गौ माता की देन है। और हमारे इस राजीव दीक्षित गुरुकुल में, यानी कि baba jairam dass ज्ञान भूमि राजीव दीक्षित गुरुकुल में जो कैंसर के रोगियों का इलाज होता है, भारत में कहीं ऐसा नहीं है, क्योंकि यहाँ जड़ी बूटियों को उगाया जाता है, पकाया जाता है और फिर उनको तराश के और उनके फार्मूले के अनुसार आज के समय के अनुसार उनको दिया जाता है। हमारे यहाँ से जो भी रोगी दवाई लेता है, यदि वह हमारे दिनचर्या और परहेज के हिसाब से दवाई लेता है तो हम दावा ठोकते हैं कि वो सौ परसेंट ठीक होता है और आप सबके सामने ठीक भी हो रहे हैं। तो मेरा आप सबसे एक ही प्रार्थना है, यदि भाई baba jairam dass ज्ञान भूमि गुरुकुल राजीव दीक्षित से यदि कोई दवाई लेके जाए तो वो परहेज का पक्का रहे और दिनचर्या का पक्का रहे, उसको दवाई संपूर्ण आराम करती है और वह ठीक होकर दोबारा इस भारत देश की और माता भारत माता की सेवा के लिए लग जाता है। और मेरी सभी से एक ही प्रार्थना है कि गौ माता और प्रकृति की सेवा जो करने में विश्वास रखेगा वो जरूर ठीक होगा। वंदे गौ मातरम। भाई राजीव दीक्षित अमर रहे।